हम चलेंगे फुकेत के टाइगर पार्क में हम फ्रेंज के साथ यहां ग्रूप ट्रिप के लिए आये थे सो हमने सोचा चलो टाइगर पार्क भी एक बार चले क्योंकि जो हमारे फ्रेंज है वह इंडिया से आये थे और एक यह नया और अच्छा सा experience हो जाता है, यहाँ पर खुले tigers के साथ, clicks, pictures करवाने का, या उनको छूने का, तो इसलिए हम उन सब को tiger park लेकर आए in Phuket, so let's see, यहाँ पर कौन-कौन से tigers हमें देखने को मिलेंगे आज क्योंकि बच्चे भी है, तो पूछना पड़ेगा, बच्चे are allowed बड़े tigers के साथ या नहीं so, चलिए मैं पहले आपको ये area दिखा दू, tiger park का अभी हमने entry करी है just, and let's see, यहाँ पर कुछ tigers दिख रहे हैं, बच्चे भी देख रहे थे so, देखें कौन से tigers है, I guess बड़े वाले tigers का area है यहाँ पर oh yes, यहाँ पर देखें, अल्रेडी बहुत से लोग है, जो अंदर अल्रेडी बिच्चे क्लिक करा रहे है बड़े tigers के साथ, so this is a tiger park in Phuket, let's enjoy यहाँ पर tiger park की यह पूरी ticket की वो description दी हुई है जो per person है, that is 900 baht की ticket and जो kids की है that is 700 baht की so हमने 900 baht की ली क्योंकि हमारे जितने भी बच्चों थे वो सब हमारे बड़े थे दो तीन को छोड़ कर तो वो तीन टिकेट्स जो है हमने 700 baht की ली बाकि सब की 900 baht की ली क्योंकि सब की जो age है वो 10 years से उपर थी अभी तो tiger यहाँ पर enjoy कर रहा है टेहल रहा था so जितने भी हम बड़े थे हम सब बड़े-बड़े tigers के पास गए और सिरफ मैं अकेली ऐसी थी जिसको जाना पड़ा बच्चों के tigers के पास क्योंकि किसी तो volunteer को मतलब family में से या group में से किसी को एक को बच्चों के साथ जाना जरूरी था so बाकी के सब गए थे बड़े tigers के पास so यह मेरी कुछ पुरानी pictures थी और सबने बहुत अच्छी-च्छी pictures click कराई बटा I am very sorry मेरे पास उनकी pictures नहीं आप आई बड़े tigers के साथ so इसलिए बस मैंने वीडियो बनाया था तो I am sharing it with you और मेरे पास कुछ मेरी पहले की trip की pictures थी तो वो मैंने आपके साथ share करी है इस वीडियो में tigers को गर्मी में बहुत मजा आ रहा है पानी के अंदर सी बैठने में और खेलने में एक टाइगर्स के साथ इनो खुले टाइगर्स के साथ घूमने का और उनके साथ photos क्लिक कराने का एक बहुती अच्छा experience है in Thailand आप कहीं पे भी जाएंगे ना Phuket या फे पताया, चिंगमाई, चिंग्राई हर जगा पर आपको एक टाइगर पाक जरूर मिलेगा So I guess according to me आपको एक बार तो जब भी आप थाइलेंड आए जरूर experience करना चाहिए This is a very, you know, different and very fearless experience बहुत मज़ा आता है टाइगर्स के साथ यहाँ पर Trip में भी जितने हमारे friends आए थे, they all enjoyed a lot You know, they said कि वाओ ऐसा experience इंडिया में कहीं पर भी नहीं मिलता है So that's why they enjoyed a lot यहाँ पर Even बच्चों को भी बहुत मज़ाया अभी हम उनको ले पहले इनका बड़ो का हो जाए फिर उसके बाद हम बच्चों को लेकर जाएंगे छोटे टाइगर्स के साथ यह देखिए यह मैंने कुछ पिच्चेज लगाई है हमारे ग्रूप के बच्चों की और मेरी बेटी की So now we are going to छोटा टाइगर्स जो स्मॉल टाइगर्स है I will try to show you the newborn टाइगर्स अलसो बट पहले इन बच्चों को इंजोई करवा दे स्मॉल और मीडियम टाइगर्स के साथ So this was the small and medium टाइगर्स का एरिया जहां पर सारे बच्चे जाएंगे And मैं जाओंगे उनके साथ यह देखें यह medium टाइगर्स है इन बच्चों को instructions दी जा रही है कि कुछ भी हो जाए Please आप भागेगा नहीं ताकि टाइगर आप लोगों के पीछे नहीं भागे और आप लोगों को डर नहीं लगे अगर आपको डर लगे किसी भी तरीके से कि टाइगर हिलता है या कुछ है तो stay there So जो यह instructors है They will you know take care about the everything But मेरी बेटी ने तो बहुत ही enjoy किया हम सबने पिच्च्च करवा ली है अब मैं आपके साथ शेर करूँगी पिच्च्च्च But this is the medium tiger and these are the newborn tigers Newborn tigers के पास हमें जाने नहीं दिया गया था Because वो बहुत ही active होते हैं उनके दाथ बहुत ही sharp होते It easily सुनते नहीं है या control में नहीं आते है इसलिए बट हमें दिखे थे तो मैंने का आपके साथ शेर करूँ And these are the big tigers जिनके साथ बाकी के group ने मतलब सबके mummy-papas ने यहां पर click करी थी बस मैं रह गई थी So this is the group and the pictures But मैं पस पहले की pictures है तो फिर इसलिए मैंने आपके साथ शेर करी So अगर आपको मेरा यह Tiger Park का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज दू शेर मैं वीडियो, मैं चानल and दू सब्सक्राइब Thank you